नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका वाद प्रतिवाद में। मैं दिग्विजय एक नए विषय के साथ। मैं आपको बताना चाहूंगा JDMC कॉलेज में 30 जनवरी 2019 को होने जा रही है एक वाद विवाद प्रतियोगिता। उस वाद विवाद प्रतियोगिता का जो विषय रखा गया है उस विषय के बारे में इस वीडियो में मैं बात करूंगा। तो मैं कहना चाहूंगा आप चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। और अब इसके साथ ही साथ आप अपने मित्रों के साथ इस वीडियो को, इस चैनल को शेयर करें ताकि आपके पास जो सूचनाएं हैं वो सबसे पहले पहुंच सके। तो इस डिबेट का जो टॉपिक रखा गया है, जो विषय रखा गया है, उसके बारे में, उसके पक्ष का क्या विषय, क्या बिंदु होने चाहिए, उसके विपक्ष में क्या विषय, क्या बिंदु रखने चाहिए एक वक्ता होने के नाते, उन सभी के बारे में मैं बात करूंगा। तो सबसे पहले मैं पक्ष के बारे में बात करूंगा और मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि कन्वेंशनल डिबेट जो होती है, आप सभी को मालूम है, जो लोग जाते हैं और जो लोग जाने वाले हैं उनको मैं बताना चाहूंगा कि कन्वेंशनल डिबेट में आपको मालूम है कि कुछ लोगों के बीच में डिबेट नहीं होती है। यहां पर बहुत सारे लोग आते हैं, 20, 22, 25 टीमें, 40 टीमें, कभी-कभी हमने 50 टीमें भी देखी हैं जिनके बीच में डिबेट होता है। और एक ही बिंदु बार-बार आ भी सकता है और एक ही बिंदु को अलग-अलग तरीके से रखा भी जा सकता है। तो आप ऐसा माने कि मैं पहला वक्ता हूं और जो मेरे द्वारा बोला जा रहा है वो एक प्रथम वक्ता द्वारा बोला जा रहा है। तो अगर आप मुझे कॉम्पिटिटर की तरह लेंगे तो उसके बाद आप बिंदुओं को अच्छे से तैयार कर पाएंगे और यही मेरी कोशिश है। तो शुरू करते हैं JDMC कॉलेज में होने वाली 30 जनवरी को जो debate competition है उसका विषय और विषय का पक्ष। इस वीडियो में मैं आपको पक्ष के बारे में बताऊंगा, अगली वीडियो में मैं उसी विषय, इसी विषय के विपक्ष के बारे में बताऊंगा। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि विषय क्या है। विषय है privatisation is a prerequisite for quality education, अर्थात निजीकरण गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के लिए पूर्व अपेक्षित है। तो हमें विषय को क्लियर कट समझ लेना है कि निजीकरण और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा की आवश्यकता बताई जा रही है। तो हम शुरू करते हैं विषय में पक्ष के वक्ता। सबसे पहले हमें निजीकरण को समझना चाहिए। निजीकरण कहता है कि व्यक्तियों और व्यक्तियों के समूहों का संगठन, कोई संस्था काम करना चाह रही है किसी भी विषय में, तो उसको राज्य द्वारा छूट प्रदान की जानी चाहिए और वो काम कर सके, चाहे वो व्यापार के क्षेत्र में हो, शिक्षा के क्षेत्र में हो। धीरे धीरे यह दायरा और जगहों पर बढ़ा है। राज्य उसमें हस्तक्षेप ना करे तो ये निजीकरण कहलाएगा। अर्थात उस संस्था का, उस ऑर्गेनाइजेशन का प्रबंधन और जो कार्य करने के तरीके, उद्देश्य, लक्ष्य राज्य तय ना करे संस्था के लोग और व्यक्ति खुद ही तय करे, उसे निजीकरण कहा जाता है, आप सभी को मालूम है। लेकिन अब जो प्रश्न उठाया गया है कि गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के लिए निजीकरण आवश्यक है, इसका मैं पुरजोर समर्थन करता हूँ, विषय के पक्ष में हूँ। इसलिए करता हूँ क्योंकि जब हम निजीकरण की बात करते हैं तो निजीकरण अपने लक्ष्य के प्रति बहुत ही सचेत होता है। तो जब लक्ष्य के प्रति सचेत है तो इसका मतलब है कि वो अपने लक्ष्य को बहुत अच्छे से ध्यान में रखते हुए कार्य कर रहा है और उस लक्ष्य को प्राप्ति करने के लिए दिन रात मेहनत कर रहा, कड़ी मेहनत कर रहा है। इसलिए निजीकरण से गुणवत्तापूर्ण शिक्षा निश्चित तौर पर हमें प्राप्त होगी और ये एक पूर्व अपेक्षित है अगर हम गुणवत्तापूर्ण शिक्षा की बात करते हैं। तो गुणवत्तापूर्ण शिक्षा क्या है यह भी हमें समझ लेना चाहिए। गुणवत्तापूर्ण शिक्षा ये है कि जिसमें व्यक्ति का सार्वभौमिक विकास, सार्व, सर्वांगीण विकास हो, सर्वांगीण विकास होने के साथ साथ उस व्यक्ति में आने, आगे जीवन में आने वाली चुनौतियों से निपटने और उसमें प्रतिस्पर्धा में पास होने की सभी योग्यताएँ निखर कर सामने आए। गुणवत्तापूर्ण शिक्षा कैसे आएगी? आपको मालूम होगा सरकारी स्कूलों का क्या हाल होता है। उसमें टीचर को यह पता होता है कि उसकी नौकरी सुरक्षित है, इसलिए वो ज़्यादा मेहनत नहीं करता है बच्चों के ऊपर। मसलन जो बच्चे खुद से पढ़ाई कर रहे हैं, ट्यूशन लेकर पढ़ रहे हैं, वो पास हो जाते हैं और बाकी बच्चे जो है ऐसे ही नंबर से केवल सामान्य नंबर से पास हो जाते हैं, डिस्टिंक्शन में नहीं जा पाते हैं, इस जिसके कारण बच्चों में तनाव का माहौल उत्पन्न होता है। लेकिन अगर Privatisation और प्राइवेट स्कूल के बच्चों को आप देखें तो वहाँ पर टीचर के प्रदर्शन पर भी नज़र रखी जाती है। अगर टीचर किसी कक्षा में बच्चों को पढ़ा रहा है और बच्चे खराब प्रदर्शन कर रहे हैं तो टीचर के ऊपर प्रेशर डाला जाता है। इसका मतलब है आप गलत तरीके से पढ़ा रहे हैं या आप मेहनत नहीं कर रहे हैं बच्चों पर, इसलिए बच्चे फेल हो रहे हैं या बच्चों का प्रदर्शन अच्छा नहीं है। तो ये होती है निजीकरण में और गवर्नमेंट स्कूल में जो स्कूलों की हाल है उसकी वजह से। तो अगर हम Privatisation कर देते हैं तो निश्चित तौर पर गुणवत्तापूर्ण शिक्षा हमें मिलेगी, एक कंपटीशन का माहौल तैयार होगा और कंपटीशन में बच्चे जो है ज़्यादा अच्छे से निखर कर सामने आएँगे। तो निश्चित तौर पर यह कहा जा सकता है कि निजीकरण गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्राप्त करने के लिए पूर्व अपेक्षित है। अर्थात पहली जो आवश्यकता है, अगर हम गुणवत्तापूर्ण शिक्षा चाहते हैं तो हमें निजीकरण करना ही चाहिए और निजीकरण की तरफ़ बढ़ना चाहिए, क्योंकि निजीकरण लक्ष्य के प्रति सचेत रहता है, मेहनत करता है और कार्य करने वालों की निरंतर निगरानी होती है। लापरवाही बरतने पर आपको नौकरी से बर्खास्त किया जा सकता है, लापरवाही बरतने पर आपके ऊपर कार्रवाई होती है और आप जवाबदेह होते हैं इंस्टीट्यूशन के प्रति। और प्राइवेट में माता पिता भी ज़्यादा अधिक सजग होकर बच्चे का ध्यान रखते हैं, पेरेंट्स मीटिंग में जाते हैं, लेकिन गवर्नमेंट स्कूल्स में और गवर्नमेंट कॉलेजेस में ऐसा हमें देखने को, कॉम्पिटिटिव में देखने को एक माहौल नहीं मिलता है, जिसकी वजह से वहां की जो गुणवत्ता है वो डाउन हमें गिरती है। और हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए कि आज देश में जितने प्रतिस्पर्धी कॉम्पिटिशन्स होती हैं, प्रतिस्पर्धी प्रतियोगिताएं होती हैं, उसमें प्राइवेट स्कूल के बच्चे ज्यादा आगे रहते हैं, सरकारी स्कूल के बच्चे कहीं ना कहीं पिछड़ जाते हैं। तो इन सब बातों को आप ध्यान में रखें कि कैसे पूर्व अपेक्षित है निजीकरण अच्छी शिक्षा प्राप्त करने के लिए। तो ये थी पक्ष की बातें, जो कि कुछ मूलभूत मूलभूत बिंदु हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे से इन बिंदुओं को सुनेंगे और अच्छा प्रदर्शन करने के लिए आप इन बिंदुओं को आधार बनाते हुए एक नए बिंदुओं का निर्माण करेंगे। इन्हीं बिंदुओं को तेज तर्रार भी कर सकते हैं, इन बिंदुओं को आप सार भी कर सकते हैं। मैंने कहा कि आप मुझे कंपटीशन का पहला वक्ता मानिए, जिसने विषय को रख दिया है, अब उसके ऊपर आप डिबेट करें। तो अगर आप ऐसा करेंगे तो निश्चित तौर पर मैं उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे बिंदु को तैयार कर पाएंगे। बहुत बहुत शुभकामनाएं मैं आपको देता हूं और मैं आपको फिर से याद दिलाना चाहूंगा कि आप अगली वीडियो जरूर देखें। यदि आप विषय के विपक्ष में जा रहे हैं या आप पक्ष में जा रहे हैं, उस तब भी आप उस वीडियो को देखें, क्योंकि पक्ष की बातें अगर आपको पता है तो विपक्ष में आप सोच सकते हैं। तो ये थी पक्ष की बातें। JDMC कॉलेज 30 जनवरी 2019 को होने वाली वाद विवाद प्रतियोगिता, ये बाइलिंगुअल प्रतियोगिता है। आप हिंदी या अंग्रेजी दोनों में से किसी एक भाषा में अपनी बात रख सकते हैं। आप लोग जाएं, मेरी शुभकामनाएं आप लोगों के साथ हैं। आप चैनल को एक बार फिर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं उसका जवाब दूंगा। और अपने मित्रों के साथ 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 भी इसको शेयर करें और बने रहें वाद प्रतिवाद। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, वाद प्रतिवाद के साथ बने रहें। मैं निरंतर इस चैनल के माध्यम से आपको वीडियोस और डिबेटिंग से जुड़ी हुई सारी जानकारियां आपको देता रहूंगा। Thanks for watching, thank you.